Welcome to our channel Gyapan Academy. इस बार आपको मैट्रिक के एग्जाम में अपने एरिया में टॉप ऑफ द बेस्ट नहीं बिहार टॉपर बनना है तो जबरदस्त तरीका से एक एक क्वेश्चन को सही करके दिखाओ ताकि पता चले कि आपका प्रिपरेशन अभी भी कैसा है। यहां आपके ऑब्जेक्टिव का सीरीज शुरू हो चुका है, यानी ऑब्जेक्टिव में कितना पकड़ है आपको। आप सोशल साइंस के पूरे ऑब्जेक्टिव को गौर से देखते चलिए। अगर ऑब्जेक्टिव में डाउट आ रहा है तो प्लेलिस्ट खोल करके देखिए, उसमें पूरा का पूरा कहानी आपको बताया गया है। फिर जबरदस्त तरीका से आप हर एक क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो यहां ऑब्जेक्टिव 70 क्वेश्चन है। अगर आप अपना पढ़ाई बहुत जबरदस्त तरीका से किए हैं तो यहां 70 में 60 को सही करके दिखाइए, फिर समझेंगे कि आपका तो पढ़ाई बहुत ही जबरदस्त तरीके से हुआ है। हम लोगों को इस बार बिहार टॉपर बनना है, ठीक है, इसीलिए मेहनत साथ में मिलकर करना है। तो फिर बिना देर किए हम लोग क्वेश्चन की तरफ चलते हैं।
पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है, यहाँ देखिए, पहला क्वेश्चन कह रहा है इटली तथा जर्मनी वर्तमान किस महादेश के अंतर्गत आते हैं। पहले हम जो भारत में राष्ट्रवाद का उदय है उसमें इटली और जर्मनी के एकीकरण के बारे में बताया गया है। तो आखिरकार ये किस महादेश से आते हैं, ये खुद महादेश से या किसी महादेश से आते हैं? तो ये कहाँ से आते हैं, यूरोप से आते हैं। आपका फर्स्ट क्वेश्चन हो जाएगा। देखते चलिए गौर से क्वेश्चन। दूसरा है, दूसरा क्वेश्चन है विश्व में सबसे पहले क्रांति किस देश में हुई। क्रांति तो हर जगह हुआ, लेकिन उग्र रूप किस देश में लिया, सबसे ज्यादा भयानक रूप लिया फ्रांस में। ये फ्रांस की क्रांति ही तो है, ठीक है। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिएगा, अगला क्वेश्चन है यहाँ देखिए, फ्रांस की क्रांति कब हुई। तो आपको पता होना चाहिए कि फ्रांस की क्रांति 14 जुलाई 1789 में हुई। अब याद कैसे रखिएगा, तो 1789 याद रखिएगा, यानी 1789 लाइन से, यानी 1789, ठीक है। 14 जुलाई 1789 को आपका फ्रांस की क्रांति हुई। अगला क्वेश्चन देखते चलेगा। अगला क्वेश्चन है फ्रांस में किस राजवंश का शासक था। तो आपको तो पता होना चाहिए कि उस समय लुई सोलहवां था और उस समय वो किस वंश का था, पूर्व वंश का था, ठीक है। अगला क्वेश्चन है फ्रांस की क्रांति के समय वहां का शासक कौन था। तो बताए थे अभी लुई सोलहवां। सोलहवां ये बहुत ही जबरदस्त राजा था जिनको बुरी तरह से क्या किया गया, पराजित किया गया, हराया गया, क्योंकि ये अपनी वाइफ का कहा मानता था। और जो वाइफ के चक्कर में पड़ा, महिलाओं का बात सुना, कहानी खत्म, चैप्टर क्लोज। ये दिमाग में बाबू रख लीजिएगा, कभी भविष्य में आपको भी इस दौर से सबको गुजरना है, ठीक है। तो लुई सोलहवां यहाँ पे हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है लुई सोलहवां की मृत्यु कब हुई। अब बेचारा देखो तो क्या हुआ, हुआ क्या कि इसको तो भगा दिया गया यहाँ फ्रांस से, लेकिन कहा कि ये चांस मार रहे हैं कि चल रहे हैं चांस मारने एक बार और, अगर लह गया तो शासक बन जाएंगे, नहीं तो भागिए जाएंगे। तो आया चांस मारने, तब तक सभी लोगों ने पकड़ करके टांग दिया, यानी फांसी दे दिया। कब, 1793 में, ठीक है।
अगला क्वेश्चन देखिए, डायरेक्टरी का शासन कब समाप्त हुआ? इन्हीं बाबू के द्वारा लगाया गया था डायरेक्टरी का शासन, तो ये खत्म हो गया आपका 1799 में आपका डायरेक्टरी का शासन समाप्त हो गया। ठीक है, तिरानवे के बाद हम लोग निन्यानवे, तिरानवे में मृत्यु हुई और इनका शासन निन्यानवे में डायरेक्टरी का शासन समाप्त कर दिया गया। अब आते हैं नेपोलियन। तो नेपोलियन, अच्छा एक बात है, जब क्रांति होगी तो उसमें कोई ना कोई मेन हाईलाइटेड होगा ही, मेन राजा की तरह एकदम कुछ ना कुछ युद्ध का हैंडल करने वाला कोई तो व्यक्ति होगा। तो उसमें सबसे ज़्यादा फेमस हो रहा था नेपोलियन बोनापार्ट। सब युद्ध खत्म होते हुए पता चला नहीं नेपोलियन बहुत अच्छा है, इसको शासक बनाया जाए। तो नेपोलियन फ्रांस का सम्राट बना 1804 में। और आते आते इसने नियम भी दे दिया, उस नियम को अगले लेयर में यहाँ देखो, नेपोलियन द्वारा दिए गए नियम को क्या कहते हैं? तो नेपोलियन द्वारा दिए गए नियम को ऑप्शन है यहाँ पे नेपोलियन घोषणा पत्र, नेपोलियन संहिता या फिर समाजवादी घोषणा पत्र, या इनमें से कोई नहीं। तो नेपोलियन संहिता, नेपोलियन द्वारा दिए गए नियम को क्या कहते हैं? नेपोलियन संहिता कहते हैं। नेपोलियन संहिता कब पारित हुआ? तो जब राजा बनेगा तब पारित हुआ, तो 1804 में राजा बना था और उसी समय आकर के अपना नियम लगा दिया। ये सब गलत हो जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन है, नेपोलियन फ्रांस का शासक कब बना? ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है, 1804 में होगा। अगला क्वेश्चन देखिए, जॉलवे राइम कैसी संस्था है? तो एक बात आपको बता, जॉलवे राइम एक व्यापारिक संस्था है। कैसी संस्था है? क्रांतिकारी नहीं है, विद्वानों की नहीं है, पादरी और सामंतों की नहीं है, एक व्यापारों की, व्यापारियों की है। क्यों? क्योंकि जॉलवे राइम एक ऐसी संस्था से, एक ऐसा इंस्टीट्यूट था जिसके जरिए वो व्यापार के बारे में सिर्फ सोचता था कि व्यापारियों को कितना छूट देना चाहिए, कैसे छूट देना चाहिए, ये उन लोगों का समर्थन करता था व्यापारियों का जॉलवे राइम। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए, नेपोलियन की हार कब और किस युद्ध में हुई? तो नेपोलियन, अब बताइए कि शासक तो है लेकिन राजा का हार जीत का तो काम ही है। अब नेपोलियन की हार भी हो गई लेकिन कोई तो युद्ध लड़ा होगा ना। तो देखिए नेपोलियन की हार वाटरलू के युद्ध में हुई। किस युद्ध में हुई? वाटरलू के युद्ध में। ठीक है, और 1815, देखिए कहीं 1814 देता है और कहीं 1815 देता है। ठीक है, 14 में अगर हार हुई तो यहाँ प्रथम विश्व युद्ध ये तो होगा नहीं, ये हो जाएगा वाटरलू का युद्ध 1815 में। अब बेचारा ये हार गया तो हराने वाला कोई तो देश होगा ना। तो जितना भी इलाका जीता हुआ था, जितना भी इलाका जीता हुआ था, ठीक है, याद रख लीजिएगा, उस सभी इलाका छीन लिया गया इससे। अब मान लो कि चार गो पाँच गो मिल करके देश अगर हराया होगा इसको, तो अपने अपने में बांट लिया नेपोलियन के इलाका को। तो यहाँ देखिए वियना की संधि कब हुई? तो वियना की संधि कब हुई होगी? वियना की संधि ऑस्ट्रिया की राजधानी है वियना, ठीक है, और उसी में ऑस्ट्रिया सबको बुलाया कि आ जाओ, नेपोलियन का जितना भी राज्य है ना सब छीन करके रखे हैं हम, ठीक है, आओ वियना में बांटा जाए। ऑस्ट्रिया की राजधानी वियना है, ठीक है, और आ करके 1815 में क्या हुआ, वहाँ पे वियना की संधि हुआ, वहाँ पे बंदर बाट चला, सब इसके राज्य को बांट दिया लोग अपने अपने में वियना की संधि में। ऑस्ट्रिया की राजधानी कहाँ है? तो ऑस्ट्रिया की राजधानी आपको बता दिए थे कि वियना है, ठीक है, ये आपका थर्ड नंबर ऑप्शन हो जाएगा।
सोलह नंबर क्वेश्चन है, वियना की संधि में प्रमुख देश, आ जाओ, वही ना बोल रहे हैं कि यही है जिन्होंने क्या किया था, जैसे ही बेचारा नेपोलियन हारा उस सभी राज्यों को क्या किया, बांट लिया, जैसे रूस, ब्रिटेन, प्रसा और ऑस्ट्रिया, चार गो। याद करने का ट्रिक, बियर पियर, बियर माने शराब होता है ना, तभी से हो जाएगा ब्रिटेन, आर से हो जाएगा रूस, और पी से हो जाएगा प्रसा, अ से हो जाएगा ऑस्ट्रिया। तो बियर पियर, बाबू कौन का पिया, बियर पिया, ठीक है। तो रूस और ब्रिटेन प्रसा इसमें चारों हो जाएगा जिन्होंने बंदर बांट किया था वियना की संधि में। ज़ोलवेराइन संस्था कब और किसके द्वारा पारित किया गया? तो ज़ोलवेराइन संस्था जो है प्रसा के द्वारा पारित किया गया था 1834 में। यहाँ प्रसा 1832 भी दिया है, ये गलत होगा, ये भी 1834 है, लेकिन अमेरिका है, अमेरिका के द्वारा नहीं, प्रसा के द्वारा पारित किया गया था, जिसका आज का नाम है प्रसा का जर्मनी, ठीक है, याद रखिएगा। यहाँ अगला क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है जर्मनी के कितने राज्य, जर्मनी के कितने राज्यों को जोड़ करके नेपोलियन ने उनतालीस, थर्टी नाइन यानी कि उनतालीस राज्य बना दिए गए। तो यहाँ पे आप बताइए, बेचारा देखिए नेपोलियन जब जर्मनी के एकीकरण में बहुत बड़ा योगदान है। 300 इलाका छोटे-छोटे इलाका में जर्मनी छोटा-छोटा छोटा-छोटा इलाका में टूटा हुआ था, सबके अलग-अलग शासक थे, सभी को जोड़ ओड़ के 39 बना दिया, यानी कि 300 को 39 बना दिया, ठीक है। तो ये आपका ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, 300 टूटा हुआ था। अब लुई अठारहवां, अब देखिए हुआ क्या कि बेचारा नेपोलियन जब निकल लिया, मतलब बेचारे की मृत्यु हो गई, ठीक है, तो उसके बाद से लुई अठारहवां, वही लुई वंश का था, सत्रहवां नहीं था, अठारहवां था, ये भी बहुत अच्छा शासक था। इन्होंने क्या किया, ये थोड़ा सा कहानी को भी समझते चलिएगा, ये सभी को एक करने की कोशिश की, ये थोड़ा सा अच्छा राजा था, अपने दादा की तरह नहीं, लुई सोलहवां की तरह नहीं था, ठीक है। लेकिन कहा जाता है ना कि अच्छाई ज़्यादा देर तक नहीं टिकता है, मतलब अच्छाई का अंत में जीत होता है, ठीक है, अच्छाई का। तो इस हिसाब से 1824 में बेचारे ये भी निकल लिए, यानी लुई अठारहवां की मृत्यु 1824 में हो गई, ठीक है। अब देखते हैं लुई अठारहवां की मृत्यु। अब देखिए यहाँ 20 नंबर क्वेश्चन है, यहाँ पे लुई सोलहवां की मृत्यु कब हुई? लुई सोलहवां को तो मार, वो उसको भी फांस दिया गया था, ये रिपीट ये भी क्वेश्चन हो गया है। लुई सोलहवां की मृत्यु आपको हो जाएगा 1793 में हुई थी। लुई अठारहवां की मृत्यु के बाद फ्रांस का नया शासक कौन बना? अब देखिए जब लुई अठारहवां की मृत्यु हो गई, अच्छा राजा था, तो एक क्रूर शासक का जन्म हुआ जिसका नाम था चार्ल्स दसम। ये गदाहवा के चलते 1830 की क्रांति हुई थी, याद रखिएगा। ये आया, इतना अत्याचार किया कि लोगों ने एकदम राजा के विरोध हो गए, ठीक है, इसके खिलाफ क्रांति हो गई। लास्ट में गद्दी छोड़ के भागेगा। तो एगो ट्रिक याद रखिएगा, जितने भी फ्रांस में शासक हुए अगर वो गद्दी छोड़ के भागे हैं तो वो भागे हैं तो सिर्फ इंग्लैंड भागे हैं। कहाँ भागे हैं? इंग्लैंड भागे हैं, ये याद रखिएगा। अब देखिए यहाँ देखिए, जुलाई 1830 की क्रांति के समय फ्रांस का शासक कौन था? तो फ्रांस का शासक कौन था? यहीं पे चार्ल्स दसम, ठीक है। आपके एग्जाम में चार्ल्स ऐसे लिखेगा और दसम मतलब ऐसे एक्स की तरह दे देगा, ठीक है, रोमन में। फ्रांस में बुर्बो राजवंश का अंत होने के बाद किस वंश का शासक हुआ था। तो आप बताइए कि जब फ्रांस में बुर्बो राजवंश खत्म हो गया, यानी कि वो जो चार्ल्स दसम है वो भी उसी वंश का है, तो आर्लियंस वंश की शुरुआत हुई। है ना मजेदार क्वेश्चन, तो इसे शेयर प्लीज करते रहिए। यहाँ अगला क्वेश्चन है आर्लियंस वंश का नया शासक। जब यहाँ से चार्ल्स दसम भी निकल लिए, ठीक है, तो उस समय नया शासक कौन था और वो अपना प्रधानमंत्री किसे और कब बनाया? तो देखिए लुई फिलिपिन था, पोलिग्नेक उसका प्रधानमंत्री नहीं था, ये गलत है, ठीक है, गीजो था। तो ये हो जाएगा लुई फिलिप बना आर्लियंस वंश का शासक, गीजो उसका प्रधानमंत्री। और 1840 में, ये रट लीजिए, ये वीवीआई क्वेश्चन आपके एग्जाम के लिए है, इसको दिमाग में बाबू बैठा लीजिए, ठीक है। गीजो भी बहुत क्रूर शासक था, ये भी जो प्रधानमंत्री बना था। चार्ल्स दसम कब चार अध्यादेश जारी किए? तो चार्ल्स दसम 25 जुलाई 1830 को अपना चार अध्यादेश जारी किए हैं। अब सुनिए हुआ क्या, जब चार्ल्स दस लुई अठारहवां के बाद चार्ल्स दसम शासक बना तो उसने चार नियम बहुत ही बेकार दिए, जिससे लोग उस नियम से बहुत परेशान थे, ठीक है। तो चा 25 जुलाई 1830 को दिया और उसी नियम को देने के बाद जनता ने विरोध किया, इसको सब कुछ छोड़ करके भागना पड़ा था। तो इस 27 जुलाई को ऐसे भागा था, लेकिन आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा अध्यादेश कब दिया, तो 25 जुलाई को दिया था। अगला क्वेश्चन देखिए, लुई फिलिप ने अपने विरोधियों को खुश करने के लिए किस नीति का अवलंबन किया? ठीक है, नई आर्थिक नीति या फिर आपका आर्थिक नियोजन या फिर स्वर्णित मध्यम वर्गीय नीति। तो तीन नंबर स्वर्णित मध्यम वर्गीय नीति के द्वारा लुई फिलिपिन का बात करें। पहला शासक देखिए, पहला फ्रांस का शासक सोलहवां, फिर ये हटा तो कौन आया, दिमाग में बैठा लीजिए, ये हटा तो आपका आए नेपोलियन, और जब नेपोलियन हटे तो आए चार्ल्स दसम, और जब चार्ल्स दसम हटे तो आए अठारहवां, और जब अठारहवां हटे, नहीं यहाँ देखिए पहले अठारहवां आया, इनके नेपोलियन के बाद अठारहवां, अठारहवां के बाद चार्ल्स दसम, और चार्ल्स दसम के बाद लुई फिलिप, ठीक है। तो याद रखिएगा इतना आपको। अब देखिए यहाँ हो जाएगा थर्ड नंबर ऑप्शन। अगला क्वेश्चन देखिए, चार्ल्स दसम ने अपना प्रधानमंत्री किसे चुना? तो, तो बताया था इसका नाम था पोलिग्निक। ऐसा गधा था राजा, 1830 वाला ही घटना है, ठीक है। आपको इधर उधर क्वेश्चन इसलिए है क्योंकि आपका प्रैक्टिस कितना है ये चेक करना है और इसको दिमाग में फिट करते चलना है। प्रधानमंत्री किसे चुना? पोलिग्निक। नाम ही है पोलियो जैसा, लेकिन काम भी इसका वैसे ही था। अब देखिए लुई फिलिप ने अपना गद्दी कब त्यागी? तो 24 फरवरी 1848 को लुई फिलिप ने अपना गद्दी त्याग दी। 22 फरवरी को आंदोलन हुआ और इसकी वजह से इसको भागना पड़ा कब? 24 फरवरी को, यानी कि 24 फरवरी को यहाँ से निकल लिया। और 48 में, याद रखिएगा 48 बहुत इंपॉर्टेंट है इस लेसन के लिए, कई बार आएगा 48, दिमाग में रखिएगा। क्रांतियों का दौर, मेटरनिख युग 48 तक ही जाकर खत्म हो गया। मेजनी के बारे में जानते हैं, बहुत ही शानदार आदमी। मेजनी का जन्म हुआ था 1805 में और जेनेवा में हुआ था। कहाँ हुआ था इनका जन्म? जेनेवा में हुआ था। जेनेवा में यहाँ लिखा है लेकिन 24 लिखा है, तो ये गलत है, ये भी गलत है, ये भी गलत है, जेनेवा से नहीं होगा, डेट भी बताना पड़ेगा, सब कुछ सही होना चाहिए, ठीक है। यंग इटली, अब एकदम ये भी बहुत ही परेशान थे क्रूर शासकों से, तो इन्होंने युवाओं का एक संगठन बनाया कि सभी युवा ही रहेंगे, अब युवा की सरकार रहेगी। तो उन्होंने यंग इटली की स्थापना की और किसके द्वारा किया, तो मेजनी के द्वारा किया गया था। कब? 1831 में। अगला क्वेश्चन है कि यंग यूरोप, यंग यूरोप की भी स्थापना हुई थी किसके द्वारा? मेजनी के द्वारा, लेकिन 31 में नहीं, आपके 34 में। ऑप्शन नंबर आपका डी सही है। अगला क्वेश्चन देखिए, क्रांतियों का दौर कब से कब तक रहा? आ गया ना बात, तो सुनिए, क्रांतियों का दौर यानी लड़ाई कब से शुरू हुआ? तो उस समय तक तो शासक था, बहुत बढ़िया चल रहा था, लेकिन 1830 में जब पोलिग्नेक आया ना और चार गो अध्यादेश जो दिया, ठीक है, पोलिग्नेक था, उसका राजा था चार्ल्स दसम, तो 1830 से शुरू हुआ और 1848 तक चलते रहा। लेकिन मेटरनिख का कहना था कि नहीं, जब तक हम जिंदा रहेंगे युद्ध नहीं होगा, कोई फायदा उसके बातों का रहा नहीं। 1830 से 1848 तक रहा। अगला क्वेश्चन, मेटरनिख युग की शुरुआत, तो युग की शुरुआत तो बहुत पहले हो गई थी। जब नेपोलियन हारा तो क्रूर शासक आए थे, तो नेपोलियन हारा 1815, कहीं 14 लिखा रहता है, ठीक है, वहां से लेकर के और 1848 तक। तो यहाँ देख सकते हैं ऑप्शन नंबर इसका ये नहीं होगा, ऑप्शन नंबर सी होगा, ठीक है, 1815 से 1848 तक मेटरनिख युग है। एंड्रियानोपल की संधि कब हुई? तो एंड्रियानोपल की संधि आपका फर्स्ट नंबर ऑप्शन भी नहीं होगा, सेकंड भी नहीं होगा, ठीक है, 1829 में हुई। यहाँ समझिए, एंड्रियानोपल की संधि किन देशों के बीच हुई? तो रूस और तुर्की के बीच हुआ था। किसमें? रूस और तुर्की के बीच एंड्रियानोपल की संधि हुई। अब देखिए, 1832 के यूनान स्वतंत्रता के बाद वहां का शासक कौन बना? तो 1832 में यूनान, अब यूनान बहुत ही जबरदस्त देश था, उसके बारे में भी ऑब्जेक्टिव अभी लिखा हुआ है, ठीक है, इसको यूरोप का पालना बोला जाता है, पालना समझते हो जिसमें बच्चा खेलता है। तो जब 1832 में स्वतंत्र हो गया यूनान, तो वहाँ का शासक बना ओटो। ओटो भी किसी वंश का शासक होगा, अलग-अलग वंश का। लेकिन आगे देखें, कुस्तुनतुनिया की संधि कब हुई? तो कुस्तुनतुनिया की संधि आपके 1832 में हुआ था, ये याद रखिएगा, कुस्तुनतुनिया की संधि। क्रीमिया का युद्ध, क्रीमिया का युद्ध कब हुआ? क्रीमिया का युद्ध अठारह सौ चौवन में हुआ, देता है अठारह सौ तिरपन और अठारह सौ चौवन ऐसे करके देता है, ठीक है। तो कितना में आंसर ये हो जाएगा आपका डी नंबर आंसर। कुस्तुनतुनिया, ये क्रीमिया का युद्ध कब हुआ? तो क्रीमिया का युद्ध अठारह सौ चौवन में हुआ। यहाँ अगला क्वेश्चन देखिए, पेरिस किस राजधानी? तो पेरिस ये याद रखिएगा, कई बार पूछा है, पेरिस फ्रांस की राजधानी है। वही फ्रांस जो हमेशा क्या चाहता था, फ्रांस में क्रांति हुई या क्रांतियों का मतलब क्रांति यहीं से सबसे पहले शुरू हुई है। यूरोप का मरीज किसे कहा जाता? तो जब यूनान, यूनान और तुर्की में लड़ाई हो रहा था तो यूनान के सपोर्टर बहुत ज़बरदस्त और मजबूत मजबूत देश आ गए थे, ठीक है। तो जब आ गए थे उस वजह से क्या हुआ, तुर्की की हार हुई और बेचारा मरीज की तरह दिखने लगा, इसीलिए तुर्की को क्या कहा जाता है, यूरोप का मरीज कहा जाता है। यहाँ देखिए, सार्डिनिया पीडमाउंट का नया शासक कौन था? ऑप्शन क्या होगा इसका, आप खुद बताइए। ऑप्शन मेजनी होगा या Victor Emmanuel, Count Cavour, Napoleon third. तो हो जाएगा आपका विक्टर इमैनुअल, बहुत ही अच्छा शासक था।
विक्टर इमैनुएल ने अपना प्रधानमंत्री किसे चुना? तो वो तो अच्छा शासक था, तो दिमाग वाले को ही चुनेगा, काउंट काबूर। कहा जाता है कि इटली के एकीकरण का दिमाग कौन है? काउंट काबूर है, ठीक है। इतना जबरदस्त दिमाग ये लगाता था, ठीक है। इटली के एकीकरण में सबसे बड़ी बाधा, बस सबसे बड़ी बाधा ऑस्ट्रिया, सौतन का काम करते थे ये ऑस्ट्रिया। इसमें था मेटरनिक यहाँ का चांसलर, वो हमेशा किसी न किसी मैटर में दखल दे ही देता था। तो हर एकीकरण में, हर विरोध में काम किया ऑस्ट्रिया, विरोध किया, एकदम सौतन वाला काम किया। इटली के एकीकरण का तलवार किसे कहा जाता है? बहुत ही अच्छे आदमी थे गैरीबाल्टी, जो पेशे के एक नाविक थे। क्या थे? पेशे के एक नाविक थे। नाव चलाने वाले समझ रहे हो, वही नाविक थे पेशे के। लेकिन शुरू से ही इंटरेस्ट था इनको मतलब राजनीतिक में, इसीलिए वो राजनीतिक करना है। बाद में सब अपना राज्य छोड़ करके और बेचारे कहीं पर्वतों पे सन्यासी बनने चले गए। यहाँ देखिए इटली के एकीकरण का दिमाग आ गया ना बात, इटली के एकीकरण का दिमाग कहा जाता है काउंट काबूर। ये दिमाग देते थे, ठीक है, और ये दिमाग किसको देते थे? गैरीबाल्टी को। और गैरीबाल्टी अपने तलवारों से उसका हिस्सा, उस राज्य और उस देश का हिसाब किताब करते थे, यानी कि लड़ाई करके उसको हरा देते थे। ये भी अब बात याद रखिएगा, इनको दिमाग और इनको तलवार कहा जाता है। अब देखिए लाल कुर्ती सेना का गठन भी इन्होंने ही किया था। इतने मोटिवेट करने वाले ये व्यक्ति थे, इन्होंने किसानों को मोटिवेट करके लड़ाई के लिए तैयार कर दिया, सभी किसान एक्साइटेड हो गए। अब यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन है, यूरोप में कौन से धर्म को मानने वाले लोग हैं? बौद्ध धर्म, जैन धर्म, कैथोलिक धर्म या इनमें से कोई नहीं? तो आप याद रखिएगा कैथोलिक धर्म होगा। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है। गैरीबाल्टी पेशे के क्या थे? तो अभी बताया कि गैरीबाल्टी नाविक थे, इंजीनियर नहीं थे, नाविक थे। यहाँ देखिए यूरोप का पालना किसे कहा जाता है? पूरे यूरोप में सबसे ज़्यादा किसी को ज़्यादा माना जाता है बेटे की तरह, बहुत ही मस्त, तो ये है यूनान, क्योंकि यूनान बहुत ही आगे, बहुत ही डेवलप माने वहाँ का देश था। लेकिन ये अपने अय्यासियों की वजह से इसको क्या हुआ, तुर्की इस पर गुलाम, मतलब तुर्की के ये अंडर में आ गया, ठीक है। लेकिन यूरोप को, सॉरी यूनान को यूरोप का पालना कहा जाता है। टोटल क्वेश्चन इसका ऑब्जेक्टिव यहाँ वीवीआई आपको मिलेगा। नेपल्स की क्रांति कब हुई? तो तो बहुत ही आसान है, नेपल्स की क्रांति 1821 में, ये याद रखिएगा नेपल्स की क्रांति। यूनान को एक स्वतंत्र राष्ट्र कब घोषित किया गया? तो 32 में, 1832 में ये स्वतंत्र हुआ और उसी समय ओटो इसका शासक बना, नया शासक कौन बना? ओटो बना। यहाँ देखिए यूरोपियों के लिए किस देश का साहित्य प्रेरणा का स्रोत था? तो यूरोपियों के लिए यूनान का जो साहित्य था प्रेरणा का स्रोत था। यानी कि हम लोग क्या करते हैं कि अगर कहीं मोटिवेट होते हैं तो किसी किसी देश को देख के मोटिवेट होते हैं, लेकिन सभी देश यूनान को देख के मोटिवेट कर होते थे। इतना ये आगे था, टेक्नोलॉजी वगैरह हर चीज़ में, पढ़ाई लिखाई में, हर क्षेत्र में यूनान आगे था, इसलिए प्रेरणा का सबके लिए स्रोत है यूरोपियों के लिए। अगला क्वेश्चन देखिए, यूनानी स्वतंत्रता के दौरान कौन ब्रिटिश कवि शहीद हो गए? देखिए ब्रिटिश कवि भी शहीद हुए हैं, ठीक है। तो ये कौन से कवि थे? तो यहाँ क्वेश्चन हो जाएगा, रॉबर्ट ओमन नहीं थे, लॉर्ड वायरल थे, ठीक है, जिन्होंने क्या होता है उसी समय आंदोलन के समय ये शहीद हो गए थे।
अगला क्वेश्चन है, यूनान के स्वतंत्रता संग्राम में किसकी पराजय हुई? तो बेचारा तुर्की हार गया था। अगला क्वेश्चन, नेपोलियन ने जर्मन के किस संघ की स्थापना की? तो यहाँ पे जर्मन में जलवे राइम तो होगा ही नहीं, ये नेपोलियन द्वारा नहीं किया गया था जलवे राइम। राइन राज्य संघ की स्थापना, नेपोलियन एक संहिता था, संघ नहीं था, ठीक है, संघ था, राइन राज्य संघ की स्थापना नेपोलियन बोनापार्ट ने की थी। मेटरनिख कौन था? हर मैटर में पढ़ने वाला ऑस्ट्रिया का चांसलर। ऑस्ट्रिया कौन क्या था बाबू? तो हर देशों का सौतन, ये लिखिएगा मत। यहाँ देखिए, रक्त एवं लौह की नीति का अवलंबन किसने किया? बिस्मार्क ने किया था रक्त एवं लौह अवलंबन। किस संधि के बाद जर्मनी का एकीकरण हुआ और वह कब हुआ? तो यहाँ देखिए फ्रैंकफर्ट की संधि, कहीं दिया है फ्रैंकफर्ट की संधि? तो यहाँ देखिए आपको दिया है फ्रैंकफर्ट की संधि, हर जगह दिया है, लेकिन डेट कौन सा होगा ये बहुत बड़ी बात है कि आखिरकार संधि में डेट कौन सा होगा। तो ऑप्शन देखिए कितना घुमा के, 71 तो इसमें भी है, इसमें भी है, इसमें भी है, लेकिन हम लोग 1800 में चल रहे हैं ना, तो यहाँ हो जाएगा 1871, ठीक है, फ्रैंकफर्ट की संधि। अगला क्वेश्चन देखिए, सेडान का युद्ध कब और किसके बीच हुआ? सेडान का युद्ध जब हुआ तो ये कब हुआ और किसके बीच हुआ? तो सेडान का युद्ध जब होगा तो वो हुआ था फ्रांस और प्रसा के बीच, ठीक, लेकिन किस सन में, 1870 में या 1970 में? तो हो जाएगा आपका 1870 में सेडान का युद्ध हुआ था। इसी युद्ध के बाद से फ्रैंकफर्ट की संधि 1871 में हुई थी। युद्ध हो गया तो संधि मतलब बैठ के बातचीत होगा ना कि आइए थोड़ा सा समझौता कर ले, तो युद्ध खत्म हो गया। तो युद्ध हुआ सेडान का, उसके बाद से संधि हुई फ्रैंकफर्ट की। अब देखिए, पोलैंड के किस विद्रोह, पोलैंड के विद्रोह को किसने कुचल दिया? तो पोलैंड में विद्रोह हुआ था लेकिन रूस ने उसको क्या कर दिया, कुचल दिया था। यहाँ देखिए, जर्मनी के एकीकरण के लिए कितने युद्ध लड़े गए? तो जर्मन को एक करने के लिए 3 युद्ध लड़ा गया है। कितना युद्ध लड़ा गया है? 3 युद्ध लड़ा गया है। अगला क्वेश्चन देखिए, यूना, मेजनी का संबंध किस संगठन से था? उस संगठन की स्थापना कब हुई? तो यहाँ देखिए, मेजनी पता है कार्बोनरी से था उसका, किससे था? कार्बोनरी। बाबू कार्बोनरी क्या है? तो एक क्रांतिकारी संगठन है, इसमें क्रांतिकारी लोग जाके ट्रेनिंग लेते थे। तो मेजनी का संबंध कार्बोनरी से था। 1810 में, याद आप रख लीजिएगा, कार्बोनरी की स्थापना हुई। इस डेट में एक और चीज याद रख लीजिएगा, 1810 में काउंट काबूर का जन्म हुआ था। किसका हुआ था? काउंट काबूर का जन्म 1810 में होता है जब इसकी स्थापना हुई थी, ये भी याद रखिए, बहुत ही महान क्रांतिकारी प्रधानमंत्री था। 1829 में एंड्रियानोपल की संधि किस देश, किस देश के साथ हुई? तो आप देख सकते हैं यहाँ पे फ्रांस, ब्रिटेन, तुर्की और हॉलैंड। तो यहाँ पे आपका आंसर हो जाएगा, संधि का बात की है तो तुर्की के साथ एंड्रियानोपल की संधि हुई थी। यहाँ अगला क्वेश्चन देखिए, ये समझिएगा, क्वेश्चन है आपका, इंग्लैंड, फ्रांस, रूस, ये तीन गो देश मिल करके यूनान का समर्थन किया था तुर्की के खिलाफ, ठीक है।
कब तुर्की के खिलाफ ये सम्मेलन बनाया? अब बताइए, आप खुद सोच कर देखिए कि यूनान को सपोर्ट किया होगा, तो जब यूनान को सपोर्ट किया गया होगा तो बैठ करके बात हुआ होगा ना, तो तीनों ने मिल करके कब बैठ के बात की? तो ये ऑप्शन नहीं है इसमें, डायरेक्ट आंसर याद रखिए 1827 में बात किया। जब 27 में बात किया तब युद्ध हुआ, तो 1832 में यूनान स्वतंत्र हो गया, ठीक है, यानी कि इसके ठीक पाँच साल के बाद, ठीक है, ये क्या हुआ, पाँच साल के बाद स्वतंत्र हो गया। अगला क्वेश्चन देखिए, किस युद्ध के बाद फ्रैंकफर्ट की संधि हुई? आप सोच के बताइए, अभी आपको हम बताए थे किस युद्ध के बाद, सेडान का युद्ध था, या याद होना चाहिए, सेडान का युद्ध जो कि कब हुआ था, 19 जून अठारह सौ सत्तर, अठारह सौ सत्तर में हुआ सेडान का युद्ध, और उसी के जस्ट बाद फ्रैंकफर्ट की संधि हो गई। काउंट काबूर की मृत्यु कब हुई? बेचारे ये इटली का एकीकरण नहीं देख पाए और अठारह सौ बासठ में ये मर गए। एक और चीज़ ध्यान रखिएगा, अठारह सौ बासठ में पता है क्या हुआ था, गैरीबाल्डी किया क्या था कि रोम के खिलाफ एकदम योजना बना दिया, रोम पर जहाँ पे पादरी लोग रहते थे, पोप लोग, उन लोगों के खिलाफ लड़ाई करने की योजना बना ली थी, लेकिन उसको रोकने का काम किसने किया था, काउंट काबूर रोका। लेकिन उसी समय किसी कारणवश, बेचारा बहुत दुख की बात है कि इटली का एक बहुत बड़ा योद्धा नहीं रहा काउंट काबूर अठारह सौ बासठ में। अब देखिए सेडान का युद्ध किन दो देशों के बीच हुआ? सेडान का युद्ध किसके किसके बीच हुआ? तो फ्रांस और प्रसा के बीच हुआ था। अगला क्वेश्चन देखिए, सेडान युद्ध के बाद कौन सी संधि हुई? तो ये याद रख लीजिए, रट लीजिएगा, दिमाग में वो बैठा लीजिए, गैस्टीन की संधि। किस चीज़ की संधि? गैस्टीन की संधि। प्रसा का शासक कौन था? तब विलियम प्रथम था। लेकिन प्रसा का नया शासक बोलेगा तो वहाँ नहीं, प्रसा का नहीं, वो प्रसा के पास में आपको मिलेगा, ठीक है, वो अलग इलाका हो गया, ठीक है, जिसमें आएंगे विक्टर इमैनुअल वगैरह, वो बात की बात है। यहाँ देखिए, ऑस्ट्रिया प्रसा ने डेनमार्क के साथ युद्ध कब किया? तो सुनिए, बहुत ही जबरदस्त प्रसा दिमाग चलाता था, ठीक है। प्रसा सोचा कि हम ऑस्ट्रिया से युद्ध कर लेते हैं, डेनमार्क हार जाएगा, तो ये अठारह सौ चौंसठ में युद्ध कर लिया। और जो भी आपका डेनमार्क का इलाका था उसके ऊपर दो जगह इलाका था, एक था हॉल्स्टीन और एक था सेल्सविक। इन दोनों ने इसको अपने अपने इलाका में बांट लिया। होल्स्टीन किसको मिला? तो होल्स्टीन ऑस्ट्रिया को मिला और सेल्सविक मिला आपको प्रसा को। याद कैसे रखिएगा? तो इसमें देखिए ये वाला स है, दंती स यहाँ पे दिया है ना, ठीक है, और यहाँ भी दंती स है, तो ऑस्ट्रिया वाला को मिल गया ये होल्स्टीन, और प्रसा में तलाबे सा है तो ये प्रसा में तलाबे सा दोनों में है, तो ये प्रसा को मिल गया सेल्सविक, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन का आंसर डायरेक्ट है। 1832 के यूनान स्वतंत्रता के बाद वहां का शासक कौन बना था? ओटो बना था। ये भी रिपीट क्वेश्चन हो गया है। अगला क्वेश्चन है, काउंट काबूर की मृत्यु कब हुई? वहां पे बता दिया, यहाँ पे आप खुद बताइए कि काउंट काबूर की मृत्यु कब हुई थी, ठीक है। आपके लिए क्वेश्चन छोड़ रहे हैं, ये चारों में से आंसर कौन सही होगा।
गैरीबाल्टी ने रोम, रोम नहीं होगा जी, रोम होगा। रोम पर आक्रमण करने की योजना कब बनाई? रोम, ठीक है। तो जब नेपोलियन, सॉरी, क्या बोलते हैं, काउंट काबूर की मृत्यु हुई थी अठारह सौ बासठ में, इसी समय ये योजना बनाया था जिसको रोका था काउंट काबूर।
तो उम्मीद करते हैं कि आपको ये वीडियो बहुत ही अच्छा लगा हो, शानदार लगा होगा, तो इसे अपने दोस्तों में शेयर कीजिए। लेकिन उससे पहले आपका कितना इसमें सही हुआ, कितना गलत हुआ, उसको कमेंट करके बताइए। अगर आपका गलत हुआ इसका मतलब आप बोर्ड के एग्जाम के लिए तैयार नहीं है, तो भी टेंशन लेने वाले। दो मंथ, साठ दिन, सत्तर दिन बहुत होता है एग्जाम की तैयारी के लिए। अगर एक दिन में कुछ नहीं बदलता है, दिमाग में रख लीजिए, एक दिन में आप कुछ नहीं, लेकिन अभी भी समय है, अभी भी बाबू वक्त है। डेली एक एक लाइन बाय लाइन आप वीडियो देख लीजिए। अगर हिस्ट्री में डाउट है तो हिस्ट्री का प्लेलिस्ट खोलिए, पूरा वीडियो पहले कहानी देखिए, फिर आकर के ऑब्जेक्टिव मारिए, तब देखिएगा बहुत मजा आएगा। अरे मैंने तो सब बना दिया और किसी भी टॉपिक का और सब्जेक्ट का डाउट नहीं रहेगा। अभी भी अपने गलतियों का आपको है एहसास तो मत कीजिए टाइम पास, अभी से तैयारी कीजिए, जरूर अच्छा नंबर आएगा आपका। मतलब चार सौ के ऊपर अगर अभी से तैयार करेंगे तो पचासी परसेंट तक आ सकता है। अगर अपने माँ बाप के विश्वास को नहीं तोड़ना है तो प्लीज अच्छा से पढ़ाई कीजिए बाबू, क्योंकि उनको आप पर बहुत भरोसा है, तो उनके भरोसा को मत तोड़िए। तो फिर अगर शानदार लगा हो तो शेयर करते रहिए। फिर मिलेंगे हम लोग अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।